जन्म के अंदर जब आपका पानी के साथ में दुर्घटना हुई है, किसी ना किसी जन्म में आप जब ऊंचाई से गिरे हो, इसलिए आपकी वो क्या डर क्या है अनकॉन्शियस माइंड के अंदर। तो ये जो मेडिकल के अंदर यूज किया जाता है वो इसी अचेतन मन को जो यूज किया जाता है। पढ़ाई की बात एक बार साइड में करते हैं, अपने लिए ये जो अचेतन मन है ना खूब काम का है। जैसे हम कह रहे हैं कि ये अचेतन मन में डाल दिया गया कि कॉन्फिडेंस नहीं है, तो ये भी तो डाल सकते हैं कि आपके अंदर खूब कॉन्फिडेंस है, आप खूब मेहनत कर सकते हो, आप खूब जो संकल्पवान हो सकते हो, आप खूब जो सफल हो सकते हो। डाल सकते हैं कि नहीं डाल सकते? अनकॉन्शियस माइंड के अंदर यदि इन चीज़ों को डाल दिया जाए तो हमारा जो शरीर है, हमारा जो मन है, वो भी उसी प्रकार से रिएक्ट करना शुरू कर देगा। बहुत ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने इस अचेतन मन पर काम किया। एक बुक आती है the power of unconscious mind, कभी टाइम लगे तो पढ़ना, the power of unconscious mind बहुत अच्छी बुक है जिसके अंदर बताया गया है कि कुछ चीज़ें हम जाने अनजाने अपने अंदर अपनी ऐसी इनपुट जब डालते रहते हैं अनकॉन्शियस माइंड के अंदर, किसी के अनकॉन्शियस माइंड में चीज़ चली जाती है कि वो बहुत सफल हो सकता है तो वो व्यक्ति सफल हो जाता है। द सीक्रेट मूवी देखी होगी किसी ने, वो इसी कंसेप्ट पे बेस है कि कोई व्यक्ति सोचने लगता है कि मेरे साथ सब कुछ पॉजिटिव ही होता है, मैं जो भी करता हूँ सब कुछ अच्छा है, भगवान मेरे साथ अच्छा ही करता है, तो उसके साथ चीज़ें अच्छी होने लगती है। वैसा ही है अनकॉन्शियस माइंड के अंदर यदि आप चीज़ें डाल देते हो कि मैं बहुत सफल हो सकता हूँ, मैं बहुत मेहनत कर सकता हूँ, मेरा संकल्प जो बहुत मजबूत है, तब आपके साथ वैसा ही होने लग जाएगा। तो कैसे किया जाए, ये किया कैसे जाए, अनकॉन्शियस माइंड में कैसे डाला जाए? सबसे बढ़िया तरीका है, अनकॉन्शियस माइंड आपका ओपन कब होता है, तो सबसे बढ़िया तरीका जब आप सोने लगते हो उस टाइम, और उठते उठने उठते टाइम, सुबह सुबह जब आपकी नींद पूरी तरह खुली नहीं होती है, जब सुबह सुबह जब आप उठने वाले होते हो, एक तरफ भजन चल रहे हैं, एक तरफ घर में कुछ बातें हो रही है, आपको थोड़ा थोड़ा सुनाई दे रही है बातें, एक्जैक्टली ध्यान नहीं लग रहा कि क्या बातें चल रही है, लेकिन थोड़ा थोड़ा सुनाई दे रही है, तो वो आपका अचेतन मन है। उस समय में यदि कोई इन्फॉर्मेशन डाल दी जाए तो सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है कि आपके अचेतन मन में चली जाएगी और आपका कॉन्फिडेंस, आपकी सारी चीज़ें उस प्रकार से हो जाएंगी। दूसरा जो मैंने बताया कि रात को सोते टाइम, तो आप क्या कर सकते हो कि रात को जब सो तो सोते टाइम ये विचार करके सो, जो भी आपको चीज़ें चाहिए, कॉन्फिडेंस चाहिए, सक्सेस चाहिए, है ना, जो भी चीज़ें चाहिए, विल पावर चाहिए, उसके बारे में विचार करके सोना है आपको। बहुत सारे गाइडेड मेडिटेशन चीज़ें आती है, जैसे आप यूट्यूब पे सर्च करोगे सक्सेस मेडिटेशन, यूट्यूब पे सर्च करना जाके, लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, लोग इसका यूज़ कर रहे हैं, पर अपन इन लोगों से अनजान है, इन चीज़ों से अनजान है, हमें ये चीज़ें पता ही नहीं है। हम जब वो मेहनत करते रहते हैं बुरे तरीके से, जबकि ये चीज़ें थोड़ी बहुत हमें ये भी करनी चाहिए, है ना, अपने जो माइंड पर भी काम करना चाहिए। जैसे आप राइटिंग पर काम करते हो, जैसे आप शरीर पर काम करते हो, वैसे माइंड पर भी तो काम करो। ये सारी चीज़ें क्या है, माइंड पर काम करने की है। तो सक्सेस मेडिटेशन की खूब सारी वीडियो आती है, ये जो आप सोते समय ये चला के सो, एक दो घंटे की वीडियो होती है, चला के थोड़ी देर तक आप जो इसको सुनोगे सुनोगे, सुनते सुनते आपको नींद आ जाएगी, ठीक है, अपने आप बंद हो जाएगी वीडियो रात को। सुबह ईयरफोन थोड़े से उलझे हुए मिलेंगे और तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन चीज़ें थोड़ी देर में अपने आप उसमें उस टाइप से बातें कहेगा कि ये सोचो, ये सोचो, ये सोचो, आप ये सोचते सोचते जब वो सो जाओगे, उससे क्या होगा, रात भर आपके दिमाग में वही चीज़ें चलेंगी। या फिर चलो आपको ये सब नहीं करना, छोड़ो, आप तो एक काम कर लिया करो, रात को सोते टाइम जो आज दिन भर में आपने पढ़ा है उसको रिवाइज करके सो जाएगा, उससे आपको चीज़ें ज़्यादा याद हो जाएंगी, उसको आपको चीज़ें ज़्यादा याद हो जाएंगी जो भी आपने पढ़ा है।
जो भी आपने पढ़ा है वो यदि आप पढ़ के सोओगे तो रात भर आपके दिमाग में क्या चलेगा, ये बिहेवियर चलेगा, ऑलपोर्ट आएगा आपके सपने में। आइजेंक आके कह रहा होगा कि नहीं नहीं, नहीं ऐसे थोड़ी ना होता है, ऐसे होता है, सेंट्रल ट्रेट होता है, कार्डिनल ट्रेट होता है। कुछ ऐसे सोने से पहले आधे घंटे मोबाइल के अंदर गोचे करके सोते हो, इससे अच्छा ये रिवाइज करके सोया करो चीज़ों को, ये मेडिटेशन वगैरह करके सोया करो, ठीक है। तो ये इन चीज़ों का जो यूज़ करो, ठीक है ना। तो सिगमंड फ्रायड क्या कहते हैं भाई, तीन प्रकार की चीज़ें होती है, चेतन मन, पूर्व चेतन मन और अचेतन मन। बीच में फिर एक और बात याद आ गई, एक व्यक्ति है जिसका नाम है वॉल्फ मैसिंग। क्या नाम है? वॉल्फ मैसिंग। दुनिया का सबसे बड़ा चोर हुआ है ये, दुनिया का सबसे बड़ा चोर। ये एक ऐसा चोर है जो कि लोगों को हिप्नोटाइज कर देता था। दूसरे के घर में जाता चोरी करने, उसको कहता कि ये जो है वो तुम्हारे घर से चीजें दे दो, वो निकाल के खुद से दे देते। उनसे बाद में पूछते कि तुमने क्यों दी, हमें पता ही नहीं लगा, हमें तो हिप्नोटाइज कर दिया। स्टालिन के समय का हुआ है ये, सर्च करना कभी जाके, वॉल्फ मैसिंग। स्टालिन को पता लगा कि आपके रशिया के अंदर यहाँ पर इस प्रकार का एक चोर है। चोर नहीं है एक्चुअली, ये साइकोलॉजिस्ट था, लेकिन ये इस प्रकार के कार्यक्रम भी बीच बीच में करता था। भाई मौसम बदल रहा है, इसलिए सर्दी, जुकाम, डेंगू, इसे जितना बच के रह सको उतना बच के रहो। कमरे के अंदर ऑल आउट जो लगा के रखा करो, डेंगू हो गया तो आठ दस दिन चले जाएंगे, ठीक है ना। तो इसलिए इन चीज़ों से बच के रहो। हम बात करते हैं वॉल्फ मैसिंग की। तो ये इतना शानदार हिप्नोटाइज करता था चीज़ों को कि स्टालिन को एक बार जब पता लगा तो स्टालिन ने कहा कि ऐसे थोड़ी होता है, कोई व्यक्ति ऐसे कैसे हिप्नोटाइज कर लेगा। लोगों ने बताया कि नहीं है एक इस प्रकार का व्यक्ति जो करता है ऐसे, और आप चैलेंज देके करते हैं कि मैं लोगों को हिप्नोटाइज कर दूंगा और उसको पता भी नहीं लगेगा। तो स्टालिन ने जो इसको बुलाया और कहा कि मैंने सुना है तुम्हारे बारे में ऐसा, तो वॉल्फ मैसिंग ने कहा कि हाँ मैं हिप्नोटाइज कर देता हूँ, बड़े बड़े लोगों को कर देता हूँ। तो उसने स्टालिन ने इसको एक चैलेंज दिया कि ये एक बैंक है, इस दिन आपको जो यहाँ से लूट करनी है, पैसे जो इस बैंक, बैंक से जो लेके जाने हैं। और स्टालिन ने उस बैंक के आगे शानदार से शानदार जो पहरा था वो लगवा दिया, कैमरे वगैरह भी इंस्टॉल करवा दिए करवा दिए होंगे, जो भी शानदार सिक्योरिटी जो कर सकता था वो इसने जो कर दी। वॉल्फ मैसिंग आया, पहले तो एंट्री जब की तो लोगों को हिप्नोटाइज किया कि वॉल्फ मैसिंग है ही नहीं। उसके बाद में कैशियर के पास गया, उसको एक चेक दिया और उस कैशियर ने उसको पैसे निकाल के दे दिए। बाद में स्टालिन बड़ा खुश हुआ कि शायद वो व्यक्ति नहीं आया, ये जाके उसके पास कहा कि मैंने जो पैसे चुरा लिए। बोले कब आए तुम लोग? कैशियर को बुलाया कि तुमने इसको पैसे कैसे दे दिए? बोले इसने मुझे चेक दिया है। कहाँ है वो चेक, लेके आओ। चेक जो लेके आए खाली पेपर था, उस पर कुछ भी नहीं था। सब लोग हैरान रह गए। उसने कहा कि इसने हिप्नोटाइज कर दिया था कि ये चेक है, खाली पेपर नहीं है। इस तरीके से लोगों के माइंड को ये हिप्नोटाइज कर देता था। ये बहुत पुरानी घटना है, लेकिन 2018-19 के अंदर दिल्ली मुखर्जी नगर के अंदर खूब सारी ऐसी घटनाएं हुई थी। चोर आते थे दो तीन, वो बूढ़ी महिला के पास में आके गाड़ी रोकते थे, उसको कुछ एक सेकंड के अंदर हिप्नोटाइज करते थे और उसको कहते थे कि गहने उतार के दे दो। वो महिला जो गहने उतार के दे देती थी। बाद में पुलिस रिपोर्ट जब हुई तो पता लगा कि महिला ने तो खुद गहने उतार के दिए। उसे पूछा गया कि तुमने क्यों उतार के दिए, मुझे पता ही नहीं था क्या हो रहा है। उन्होंने आए और कहा कि और मैं हिप्नोटाइज हो गई या फिर मुझे कुछ पता ही नहीं लगा, और उन्होंने वो गहने उतार के दे दिए।
इस तरीके से जो लोगों के माइंड को हिप्नोटाइज पूरा कर सकते हैं। हम यहाँ पर क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि सारी बातें किस लेवल पर चल रही है? अचेतन मन पर चल रही है। हम इसका क्या यूज़ कर सकते हैं? चोरी करने में? नहीं। हम इसका क्या यूज़ कर सकते हैं? अपनी पढ़ाई के अंदर इसका यूज़ कर सकते हैं। चीज़ों को ज़्यादा याद करने में, चीज़ों को रिवाइज करने के अंदर, अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए, अपनी ऑब्जर्वेशन पावर को बढ़ाने के लिए, अपनी will power को बढ़ाने के लिए इस अचेतन मन पर काम जो वो किया जा सकता है। बहुत सारे लोग इस अचेतन मन पर काम करते हैं, लेकिन बताते नहीं है। मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ कि आपको इस पर थोड़ा बहुत सोच विचार करना चाहिए। जब आपको कभी टाइम हो, पावर ऑफ अनकॉन्शियस माइंड नाम की एक बुक है, बहुत अच्छी बुक है, उसको पढ़ना। बहुत डिटेल के अंदर ये बातें की गई है कि और कौन कौन से ऐसी वो कार्य है जो करके आप इस अचेतन मन के अंदर कुछ अच्छे इनपुट जो आप डाल सकते हो। ये तो बहुत साइंटिफिकली प्रूव है कि जैसा आप सोचोगे वैसा आप हो जाओगे। भगवान बुद्ध ने भी कहा है, जैसा आप सोचोगे वैसा आप हो जाओगे। तो वैसा ही आपको सोचना चाहिए, हमेशा जो पॉजिटिव विचार करने चाहिए। जो भी चीज़ें होती है वो किसके लिए होती है? केवल अच्छे के लिए होती है। भगवान ने जो भी आपके साथ किया इसका मतलब कुछ ना कुछ अच्छा आपके लिए सोच रखा है। तो ये सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? सिगमंड फ्रायड के द्वारा दिया गया। और इसको क्या बोलते हैं? मनोविश्लेषण सिद्धांत बोलते हैं। तो मनोविश्लेषण सिद्धांत के अंदर ये क्या करते हैं? तो जो हमारे मन की इच्छाएं होती है, अचेतन मन की जो इच्छाएं होती है, उसके आधार पर हमारी पर्सनैलिटी का डेवलपमेंट होता है। ये चीजें इसके द्वारा बताई जाती है। सिगमंड फ्रायड कहता है कि व्यक्ति का तीन प्रकार का मन होता है। कौन कौन सा? चेतन मन, पूर्व चेतन मन और अचेतन मन, है ना। अचेतन मन जिसकी जानकारी ही हमें नहीं है, पूर्व चेतन मन जानकारी हो सकती है यदि हम उसके बारे में थोड़ा बहुत अवेयर हो जाए, और चेतन मन जो कि हम नॉर्मली जिसके जिसके बारे में हमें जानकारी होती ही है। ठीक है, एक बार चीजों को लिखो, फिर हो सकता है इसमें से जो मैंने लिखा है ये कुछ चीजें आपके समझ में नहीं आए, लेकिन एक बार लिख लेना बस। लिखो, मनोविश्लेषण सिद्धांत के अनुसार, मनोविश्लेषण सिद्धांत के अनुसार साइकोडायनेमिक।